नमस्कार दोस्तों, मैं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं खेती की पाठशाला। होते हैं रस को न चूसने वाले कीट जितने भी होते हैं, उनमें एक सबसे बड़ी गुण ये होता है कि वो अपने आप को कोई भी कीटनाशक के प्रति रेसिस्टेंट कर लेते हैं। मतलब अपनी जो प्रतिरोधी क्षमता को कोई भी कीटनाशक के प्रति बढ़ा लेते हैं, बना लेते हैं। तो आप अगर कोई भी कीटनाशक को दो या तीन बार स्प्रे करते हैं लगातार तो उसके प्रति वो अपने आप को रेसिस्टेंट करा लेते हैं। और रही बात मैं भारत में बात करूँ तो ऐसे कुछ गिने चुने जो दवा हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, खासकर मैं अगर बात करूँ इमिडाक्लोप्रिड की मैं बात करूँ तो ये पाँच एम एल पर टंकी देने का है, कंपनी रिकमेंड करती है। लेकिन अभी स्थिति ऐसी हो गई कि लोग उसको एक टंकी में तीस तीस चालीस चालीस एम एल भी दे रहे हैं, फिर भी कुछ काम का नहीं हो रहा है। तो मैं आपको सिंपली रिकमेंड करूँगा कि इमिडाक्लोप्रिड को आप छोड़ ही दें, उसके प्रति सारे कीट रेसिस्टेंट हो चुके हैं। रही बात जो बाकी सफ़ेद मक्खी हुआ या फिर जो माइट्स हुआ या फिर जो एफिड वगैरह होते हैं, तो इसके लिए हमको अलग अलग कीटनाशक का उपयोग करना पड़ता है। खासकर सफ़ेद मक्खी के लिए तो कोई भी सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन माइट्स वगैरह जो होता है उसके लिए एक्रीसाइड ही हमको खरीदनी पड़ती है, क्योंकि सामान्य इंसेक्टिसाइड सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड काम नहीं करते हैं। उसके साथ साथ जो एफिड वगैरह हुआ, एफिड एफिड भी हालांकि सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड से चल जाता है, लेकिन इन सब के लिए अलग अलग दवा हमको खरीदना पड़ता है। ऊपर से हर स्प्रे के बाद आपको दवा को बदलनी रहती है, तो और ऊपर से इसमें रेसिस्टेंट होने का भी डर बना रहता है। खासकर माइट्स वगैरह होते हैं, ये बहुत जल्दी रेसिस्टेंट हो जाते हैं और सफ़ेद मक्खी भी बहुत जल्दी रेसिस्टेंट होता है। तो मैं आज एक ऐसे फफूंद के बारे में बात करूंगा, जितने भी रस को न चूसने वाले कीट होते हैं तो उसको ये ख़त्म करेगा। जो ये क्या तितली टाइप से जो रहते हैं ना, पंख वाले जो कीट रहते हैं, इसके साथ साथ ये वाला जो फफूंद है वो मतलब चने के जो फल फल को छेदने वाले सुंडी होते हैं उसको भी ख़त्म करेगा। तथा जो जिस भी सुंडी में छोटे छोटे बाल रहता है ना, ऐसी टाइप से बहुत से कीट हैं जिसको ये ख़त्म करता है। हालांकि मेरे को ये गिने चुने नाम ही मैं अभी बता रहा हूँ। ये वाला प्रोडक्ट जब भी आप मार्केट से खरीदेंगे तो उसके जो लेबल में सारे कीट के नाम वगैरह दिए रहेंगे कि वो किस किस कीट पे काम करेगा। ब्यूवेरिया बेसियाना फफूंद होता है, ये खासकर कोई भी कीट के प्यूपा अवस्था को ज़्यादा अटैक करता है। मेटारिजियम जो कल वाला था फफूंद, वो तो लगभग हर एक स्टेज को कवर करता था, लेकिन ये वाला फफूंद जो है सबसे ज़्यादा अटैक इसका प्यूपा जो बने रहते हैं, अंडे के बाद जो बनती है, उस अंडे के बाद जो उसमें इल्ली निकल, जो पौधे वगैरह खाने के बाद जो प्यूपा में कन्वर्ट होती है, उस स्टेज में इसका सबसे ज़्यादा अटैक होता है। तो ना यार देखते हैं कि इसका मोड ऑफ एक्शन कैसा है तथा कोई भी कीट पे ये किस तरह से असर करता है। ये वाले फफूंद को हम मिट्टी में भी दे सकते हैं, साथ में स्प्रे भी कर सकते हैं। तो जैसे ही हम लोग इसको स्प्रे करते हैं कोई भी फसल में, तो जो शत्रु कीट रहते हैं उस पर ये चिपक जाते हैं। ये चिपकने के बाद हाइफा में से एक एक रस को स्रावित करते हैं, एक तो जो तत्व को स्रावित करते हैं जो शत्रु कीट के त्वचा को ढीला कर देता है। क्यूटिकल होते हैं उसको ये ना गला देता है और ये अपने उसके अंदर प्रवेश कर जाता है। ये ना जैसे ही उसके अंदर प्रवेश करता है, बिवेरिया नामक जहरीली तत्व बनाना शुरू कर देता है।
जो ये तत्व होते हैं जो कीट के रोग न प्रतिरोधी क्षमता को लगभग खत्म कर देते हैं, उसके साथ साथ कीट को बहुत जल्द लकवा आ जाता है और वो धीरे धीरे खाना पीना छोड़ देता है और कुछ दिन बाद ये स्वतः ही नष्ट हो जाता है। जैसे ही ये नष्ट होता है तो उसके ना बॉडी पूरा सफ़ेद कलर के फफूंद में तब्दील हो जाता है, सफ़ेद कलर के मम्मी टाइप से ये दिखेगा। ये आपके जो पौधे में चिपके ही रहेंगे, वहाँ पर ये धीरे धीरे पूरी तरह से सफ़ेद कलर में मर के पूरी तरह से सफ़ेद मम्मी रूप में ये कन्वर्ट हो जाते हैं। ब्यूवेरिया बेसियाना जो ये फफूंद है, इसको ना सही ढंग से असर करने के लिए इसको नमी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। मेटारिजियम को भी नमी की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ब्यूवेरिया बेसियाना को सबसे ज़्यादा नमी की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि इसका उपयोग ना, जैसे अभी क्या चल मार्च, अप्रैल, मई, जून, कम से कम तीन महीने साल में इसका उपयोग ना करें, क्योंकि अभी एक्चुअल में जो इन्वायरमेंट में नमी बहुत कम रहती है, हवाएँ एकदम शुष्क चलती है, तो ये वाला जो मौसम रहता है फफूंद को बढ़ने के लिए सही नहीं होता है। फफूंद वाले जितने भी होते हैं इसको आपको ऐसे समय में उपयोग करना है।
तो ये जितने भी
यार अगर नौ महीने की मैं बात करूँ तो तीन चार महीने काट भी देते हैं तो हमारे पास आठ नौ महीने बचते हैं, तो उसमें भी हम इसका उपयोग करके सही तरीके से इसका फ़ायदा ले सकते हैं। इसके लिए थोड़ी नमी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है इसको फैलने के लिए। इसका उपयोग आप बहुत सारे फसल में कर सकते हैं। इसका जितने भी फसल में चूसक कीट या फिर ये जो सुंडी वगैरह जो लगते हैं तो उसमें इसका उपयोग कर सकते हैं। ये भी बहुत सारे कीट पे असर करता है। तो आप जब भी इसका ना प्रोडक्ट खरीदें तो उसके लेवल में पढ़ लें कि ये किन किन से कीट पे काम करेगा। हालांकि मैं फिर भी आपको बेसिक कीट का नाम बता दिया कि इतने इतने सारे कीट पे इसका असर होता है। इसके साथ साथ और भी बहुत से कीट हैं जिसमें इसका असर होता है। अब यार आते हैं कि इसकी डोज की। इसके ना डोज की मैं अगर बात करूँ तो सेम जो मेटारिजियम टाइप से ही भी इसका उपयोग करना रहता है, सेम ही है। तो इसको अगर आप भूमि में डालना चाहते हैं, ज़मीन पे आप उसको डालना चाहते हैं, तो आप एक से दो किलो, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं यार, आपकी इच्छा है। तो एक तो मिनिमम होता है, एक किलो आपको लेना है, उसको पचास से लेके सौ नौ किलो जो अच्छी सड़ी गोबर की खाद जिसमें कम से कम एटलीस्ट पचास प्रतिशत नमी हो, नहीं है नमी तो उसमें आप पानी डाल दो, है ना। उसमें आप मिक्स करके लगभग उसको पच्चीस दिन रखें, इसको छाया में ही रखना है, ऊपर से टाट वाट दे के उसमें पानी वगैरह हल्का से छींट दें ताकि उसमें नमी बने रहे। और पच्चीस दिन बाद जब ये फफूंद पूरे आपके खाद में आ जाएगा तो उसके बाद आपको आपके जो खेत है, खाली खेत, उसमें आपको डाल देना है और उसके बाद इसको पानी पानी लगा देना है ना, ताकि खेत में नमी हो और ये जल्दी तरह से फैले। तो ये दीमक वगैरह तथा और भी भूमि भूमि में जनित बहुत से कीट हैं उसको ये ख़त्म करता है। तो हालांकि दीमक इसमें से सबसे ऊपर है। ओके, रही बात आप अगर इसको छिड़कते हैं तो छिड़कने के लिए भी आपको पर एकड़ एक किलो तो मिनिमम लेना है, चाहे तो आप ज़्यादा भी ले लें तो अच्छी बात है। इसको भी आप चाहें तो मल्टीप्लाई करें या ना करें। कल का जो वीडियो था उसमें बहुत कमेंट आ रहे थे कि इसको मल्टीप्लाई करने के लिए कितना गुड़ वगैरह लें, तो ऐसी कुछ इसमें कोई रिकमेंडेड डोज नहीं है। के लिए चार पाँच किलो आप पानी ले लो यार, उसमें तो थोड़ा मोड़ा गुड़ डाल दो, ढाई सौ या तीन सौ चार सौ ग्राम जितने भी आपके पास अवेलेबल है, और उसको चार आठ दिन रख दो, तो उसमें क्या होगा कि वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। उसके साथ साथ जब आप इसका स्प्रे करोगे तो उसमें थोड़ा चिपको मिला देना ताकि वो चिपक जाए। मेटारिजियम और ये बिवेरिया, ये जो बेसियाना है, ये दोनों का मोड ऑफ एक्शन थोड़ा अलग है। वो वाला फफूंद क्या करता था, वो उसके ना बॉडी में चिपक जाता था कीट के और उसके खाल को वो खाना शुरू करता था। ये वाला क्या करता है कि उसके बॉडी में चिपकता है और उसके बाद उसमें एक रस न स्रावित करता है, जो उसके जो हार्ड कोर रहते हैं, जो उसकी चमड़ी है, उसको ना वो ढीला करता है, उसके बाद वो अंदर घुसता है। तो अंदर घुस के जो बिवेरिया नाम के ना एक तत्व को जनरेट करता है, जो बहुत ही जहरीला होता है वो उस उस वर्ग की कीट के लिए। तो धीरे धीरे बहुत जल्दी ये खत्म हो जाता है ना, बहुत जल्दी इसका असर होता है। अब हम प्रोडक्ट की बात करें तो बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं। ये जो कुछ कुछ नाम मैं इसमें दिखा दे रहा हूँ, इससे ऐसे ना नाम के ये वाले प्रोडक्ट आपको मार्केट में मिल जाएगा। और रही बात ये ना जो केवीके होता है ना, कृषि विकास केंद्र जो होता है, हर एक न डिस्ट्रिक्ट में होती है, वहाँ आपको मिल जाएगा। तथा कोई भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, वहाँ भी आपको मिल जाएगा, है ना। वहाँ तो हंड्रेड परसेंट श्योर मिलेगा। केवीके में और जो कृषि विश्वविद्यालय है, वहाँ वाजिब रेट पे मिलते हैं, सस्ते रेट पे मिलते हैं। इसके साथ साथ प्राइवेट कंपनियाँ भी बनाती हैं जो आपको मार्केट में मिल जाएगा बाज़ार में। तो क्या होता है कि ये छोटे छोटे दुकान वाले तो रखते नहीं हैं तो जहाँ भी आपके नज़दीकी में जो अच्छा बड़ा वाला जो डीलर होगा ना तो आप वहाँ पर आप संपर्क करिएगा तो वहाँ आपको ईजिली मिल जाएगा, वहाँ मिलना ही है, उसको मिल जाएगा। ओके, रही बात जब भी आप उसको खरीदें तो उसका सी एफ यू है ना, जो कॉलोनी फार्मिंग यूनिट होती है जो मैं कल बताया था, तो सी एफ यू को देखें तो भाई उसमें जितना दिया है वो तो ठीक है, है ना, लेकिन आपके पास दो तीन प्रोडक्ट जैसे मिल जाता है तो दो तीन प्रोडक्ट में से आप कंपेयर करें जिसमें भी सी एफ यू की मात्रा ज़्यादा होती है तो उसको आपको लेना है ना। और भाई जितना भी है उसको तो आपको लेना ही है, लेकिन आपको अगर ज़्यादा चॉइस मिलती है, ज़्यादा ऑप्शन मिलता है, तो आप सी एफ यू जिसमें ज़्यादा हो जाए उसको आपको लेना है। सी एफ यू क्या होता है कि कोई भी एक न ग्राम में कितने जीवित मतलब फफूंद या फिर बैक्टीरिया या वायरस है उसको काउंट न करने का एक मापक होता है, जो मैं कल वाले वीडियो में बता दिया था। तो सी एफ यू ज़्यादा रहे उसको आपको लेना है। मेटारिजियम एनिसोप्ली के मुकाबले या बेसियाना ये वाले जो फफूंद है इसको थोड़ी नमी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसको अप्रैल मई जून के बीच में इसका स्प्रे करें, कोई ज़्यादा काम नहीं करेगा। हाँ, इसको आप अगर सॉइल मिट्टी में डालते हैं और पानी चला देते हैं तो ये आपके ज़मीन में अच्छा काम करेगा। तो इसको आप छिड़काव करना है तो जुलाई के बाद ही करो तो बेटर रहता है, जब थोड़े वातावरण में अच्छे से नमी आ जाए। आज के यार वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो यार लाइक ही करके जाना, और नए होते यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कल वाले एक और अच्छे से वीडियो आने वाला है जो बैक्टीरिया से संबंधित रहेगी। अभी ये वाले जितने भी सीरीज है इसको हम लोग बहुत जल्दी कंप्लीट कर देंगे। जो भी आठ दस वीडियो आएगा बैक्टीरिया वायरस और ये फफूंद जो किसान के लिए लाभदायक होती है, इसको हम बहुत जल्दी कंप्लीट कर देंगे, है ना। तो यार बस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।